नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल पर एक नई वीडियो के साथ। दोस्तों, आज के इस वीडियो के अंदर हम Tata steel share price target 2024 से लेकर के 2030 के बारे में देखने वाले हैं कि इस टेनवर के बीच में टाटा स्टील के शेयर के अंदर क्या उतार चढ़ाव देखने को मिल सकता है। टाटा स्टील भारत की नंबर एक स्टील कंपनी है जो अपने उत्पाद को विदेशों में भी सप्लाई करती है, साथ ही इसका बिजनेस कई देशों में फैला हुआ है। टाटा ग्रुप भारत का एक विश्वसनीय ब्रांड है जिस पर लोगों का काफ़ी ज़्यादा विश्वास है। यही कारण है कि टाटा ग्रुप की जितनी भी कंपनियां हैं वे इस समय काफ़ी ज़्यादा मजबूत हैं। दोस्तों, अगर आप स्टॉक मार्केट में टाटा स्टील कंपनी में निवेश करने की सोच रहे हैं और आप यह जानना चाहते हैं कि भविष्य में टाटा स्टील लिमिटेड के शेयर प्राइस टारगेट कहाँ तक जा सकते हैं, तो आप इस वीडियो को अंत तक ज़रूर देखें, क्योंकि इस वीडियो के माध्यम से मैं आपको बताने वाला हूं कि भविष्य में टाटा स्टील के शेयर प्राइस टारगेट कहां तक हो सकते हैं। दोस्तों, शेयर मार्केट और स्टॉक मार्केट में जब भी आप इन्वेस्टमेंट करते हैं किसी भी स्टॉक के अंदर, तो सबसे पहले हमें उस कंपनी के फंडामेंटल और कंपनी की डिटेल्स के बारे में पूरी जानकारी होनी चाहिए कि वो किस तरीके की कंपनी है, क्या उनके इन्वेस्टमेंट हैं, कहाँ किन चीज़ों में वो काम करते हैं। तो एक नज़र हम टाटा स्टील कंपनी के प्रोफाइल पर डालते हैं। टाटा स्टील जो कि विश्व की पांचवी सबसे बड़ी और भारत की नंबर वन स्टील उत्पादन कंपनी वाली कंपनी है और इसके प्लांट जमशेदपुर झारखंड में स्थित है और इसका हेडक्वार्टर मुंबई महाराष्ट्र में स्थित है। टाटा स्टील कंपनी की शुरुआत 1907 में Tata iron and steel company limited के नाम से शुरू हुआ था और इस कंपनी के उत्पाद पर लोगों को काफ़ी ज़्यादा विश्वास है, जिसके कारण बड़े-बड़े प्रोजेक्ट्स में टाटा स्टील कंपनी के उत्पादन का बड़े पैमाने पर उपयोग होता है। एक अनुमान के मुताबिक वर्तमान में कंपनी की वार्षिक उत्पादन क्षमता अगर देखें तो 30 मिलियन टन है। टाटा स्टील लिमिटेड के संस्थापक जमशेदजी नुसरवानजी टाटा हैं। दोस्तों, अगर टाटा स्टील कंपनी के शेयर के ऊपर देखें और इस कंपनी के जो अभी तक का मार्केट कैप है, तो कंपनी का अगर आप मार्केट कैप देखते हैं दो लाख आठ हज़ार नौ सौ बारह करोड़ रुपए का मार्केट कैप है। करंट प्राइस अभी वन सिक्सटी सेवन रुपीज़ का है। अगर इसका पी रेशियो देखें तो 108 का है और R O S C twelve point six percent का है। और इसके शेयर प्राइस का फेस वैल्यू एक रुपये है और बुक वैल्यू 72.5 है। R O I seven point twenty eight percent. और वहीं अगर इस कम, कंपनी के शेयर प्राइस के 22 वीक का हायर और लोअर देखें तो एक सौ इकहत्तर रुपये one hundred seventy one हाई साइड और 104 रुपीस लोअर साइड रहा है। दोस्तों, अगर टाटा स्टील के फाइनेंशियल इंफॉर्मेशन अगर आप देखें तो 2021 से लेकर के और दिसंबर 2023 तक का अगर आप देखेंगे तो इस बीच में इसके overall year by year revenue क्या रहा है, टोटल एसेट्स वैल्यू क्या रही है किन फाइनेंशियल ईयर में, और टोटल लाइबिलिटीज़ क्या है और इनके रेवेन्यू कितने जनरेट हुए और नेट प्रॉफिट अगर आप देखें तो ईयर बाय ईयर आपको देखने को मिल जाएंगे। तो इस वीडियो में अगर आप देखेंगे तो 2021 से लेकर के 2023 दिसंबर तक का कंपनी का ओवरऑल नेट प्रॉफिट और क्या एसेट्स वैल्यू, कितने रेवेन्यूज जनरेट किए हैं, टोटल फिगर्स आपको देखने को मिल जाएगा। दोस्तों, अगर टाटा स्टील के शेयर्स के होल्डिंग पैटर्न्स अगर आप देखें तो यहाँ पर सबसे ज़्यादा प्रमोटर्स की परसेंटेज है 33.19% का, इसके बाद में DLS 23.51% का है, FLLS 19.61% का है और पब्लिक सेक्टर का जो शेयर्स होल्डिंग है 23.52% का और गवर्नमेंट का जो इसके अंदर होल्डिंग है 0.16% का रहा है। दोस्तों, इसके साथ ही अगर आप इन्वेस्टमेंट करना चाह रहे हैं तो एक बार आप इसके लास्ट फाइव ईयर के रिटर्न्स के ऊपर भी ज़रूर नज़र डालें। अगर आप इसमें देखेंगे तो लास्ट फाइव ईयर का जो इसका रिटर्न्स है, लास्ट फाइव ईयर में अगर आप देखेंगे तो दो सौ छप्पन परसेंट का रिटर्न है, फोर ईयर में 527% का है, लास्ट थ्री ईयर में 45% है और 40% वन ईयर में 57% है और अगर लास्ट सिक्स मंथ का भी अगर आप देखें तो 33.67% का रिटर्न्स रहा है। तो आपको चार्ट के अंदर लास्ट फाइव ईयर्स तक के रिटर्न्स इस शेयर्स के देखने को मिल जाएंगे। अब एक नज़र हम डालते हैं टाटा स्टील के शेयर प्राइस टारगेट 2024 में। टाटा स्टील लिमिटेड का शेयर प्राइस 20 जनवरी 2024 को एक सौ तीस रुपये पर था और जो अब एक सौ सड़सठ रुपये पर ट्रेड कर रहा है, जिसमें निवेशकों को चार महीने में लगभग 27% तक का रिटर्न दिया है। यानी अगर आपने टाटा स्टील में जनवरी 2024 में एक लाख रुपए का इन्वेस्टमेंट किए होते तो अब आपको इसके अंदर सत्ताईस हज़ार रुपये तक का प्रॉफिट बन चुका होता। जिस प्रकार से इस शेयर के अंदर तेजी देखने को मिल रही है, अगर इसके हिसाब से देखें तो टाटा स्टील के शेयर प्राइस टारगेट 2024 का ईयर एंडिंग जो होगा लगभग वन एटी फाइव रुपीज़ से लेकर के दो सौ रुपये प्रति शेयर के हिसाब से हो सकता है। इसके साथ ही दोस्तों, अगर टाटा स्टील के शेयर प्राइस टारगेट 2025 को देखें तो 2025 में अगर हम इसका फर्स्ट टारगेट सेट करें तो लगभग दो सौ पच्चीस रुपये से लेकर के सेकंड टारगेट दो सौ पचपन रुपये के बीच में इसके प्राइस हो सकते हैं। वहीं अगर 2027 का शेयर प्राइस टारगेट देखें तो 27 में इस कंपनी का शेयर लगभग तीन सौ साठ रुपये से लेकर के चार सौ दस रुपये के बीच में होने के अनुमान लगा सकते हैं। दोस्तों वहीं अगर टाटा स्टील के शेयर प्राइस टारगेट 2030 की बात करें तो 2030 में इस कंपनी के शेयर लगभग पाँच सौ साठ रुपये से लेकर के छह सौ बीस रुपये के नियर बाई हो सकते हैं। तो अगर आप देखेंगे तो ओवरऑल पाँच साल में इस कंपनी के जो शेयर हैं लगभग पाँच गुना रिटर्न्स देने वाले हैं। दोस्तों वहीं अगर हम इस कंपनी के फ्यूचर की बात करें तो टाटा स्टील का फ्यूचर भी काफ़ी ज़्यादा अच्छा ग्रोथ में दिखाई दे रहा है। दोस्तों अगर हम इसके लास्ट फाइव ईयर के रिटर्न्स भी देखें और उसके ऊपर बात करें तो कंपनी ने काफ़ी ज़्यादा अच्छे रिटर्न्स दिए हुए हैं। कंपनी की वित्तीय स्थिति और फंडामेंटल्स काफ़ी ज़्यादा मजबूत हैं। कंपनी हर साल अपने इन्वेस्टर को लगभग 35 परसेंट तक का रिटर्न्स डिविडेंड पे दे रही है। इसके अलावा कंपनी के उत्पादन और लोगों की काफ़ी ज़्यादा विश्वास को ध्यान में रखते हुए इसके प्रोडक्ट प्रोडक्ट की डिमांड भविष्य में और ज़्यादा बढ़ने वाली है। अगर आप इस कंपनी में लंबे समय के लिए कम से कम तीन साल का इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं तो भविष्य में आपको काफ़ी ज़्यादा अच्छे रिटर्न्स देखने को मिल सकता है। दोस्तों यहाँ पर मेरे आपको एक सलाह होगी, कभी भी किसी भी स्टॉक में अपने पूरी कैपिटल को एक साथ निवेश ना करें क्योंकि यह जोखिम भरा हो सकता है। निवेश करने से पहले आप स्वयं उस कंपनी के एनालिसिस जरूर करें या फिर किसी फाइनेंशियल एक्सपर्ट की सलाह लें। किसी भी यूट्यूब पर वीडियो देख करके आप अपना पूरा फाइनेंशियल स्टॉक्स का पैसा किसी भी स्टॉक में इन्वेस्ट ना करें। बाकी दोस्तों अभी आपको ये वीडियो कैसा लगा आप कमेंट सेक्शन में जाकर के कमेंट्स करके बताएं। अगर पसंद आए तो आप उसे लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन के बटन दबा दें ताकि नेक्स्ट वीडियो जो इस चैनल पर अपलोड हो उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास में आए। धन्यवाद।